जोहार दोस्तों, जय धर्म। सरना आदिवासी पर्व त्योहार यूट्यूब चैनल में मैं विनोद भगत, मेरे ऑडियंस से, आप सभी दर्शक से मैं आज एक चर्चा करना चाह रहा हूँ। वह चर्चा है अभी अभी झारखंड की नौकरियों में बाहरी भाषा को लागू किया जा रहा है, उस पर हम मेरे ऑडियंस से, आप सभी से हम चर्चा करना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं। आज देखिए झारखंड में, झारखंड के लोगों के नौकरियों पर किस तरह से बारीकी से हमला किया जा रहा है या खतरनाक हमला भी कह सकते हैं। झारखंड में पहले से हम नौ भाषा के मालिक हैं, हम नौ भाषा बोलते हैं। हमारी जनजातीय भाषा और क्षेत्रीय भाषा नौ है, जिसको हम बता देना चाहते हैं। कुड़ुख भाषा, संथाली भाषा, हो भाषा, खड़िया भाषा और मुंडारी भाषा, ये पांच भाषाएं हैं जो जनजातीय भाषा है, आदिवासियों की भाषा है। उसके बाद में हमारे क्षेत्र में क्षेत्रीय भाषा है, <clears throat> चार भाषाएं हैं। कुरमाली है, खोरठा है, नागपुरी है, पंचपरगनिया है। हमारा चार क्षेत्रीय भाषा है, नागपुरी, खोरठा, करमाली और पंचपरगनिया। हमारा झारखंड में इस तरह से नौ भाषा प्रचलित है और नौ भाषा स्थापित है। इन नौ भाषाओं के लिए जगह मिलना चाहिए झारखंड की नौकरियों में, क्योंकि इन नौ भाषी लोगों ने ही झारखंड को लड़ करके प्राप्त किया है, अपनी जान गंवा करके प्राप्त किया है। और आज देखिए दूसरे राज्य के जो भाषाएं हैं, भोजपुरी, अंगिका, मगही, उड़िया, इन भाषाओं को झारखंड में स्थानीय भाषा का दर्जा देकर, क्षेत्रीय भाषा का दर्जा देकर झारखंड की नौकरियों को उनके हवाले करने का जो खेल चल रहा है, यह गलत है। क्योंकि झारखंड के लिए हम हमने लड़ा, झारखंड के लिए हम सभी ने मिलकर लड़ा, झारखंड हमारा अलग हुआ और हमारा क्षेत्रीय लोगों के लिए नौकरी है, उन नौकरियों को हम दूसरे के लिए नहीं दे सकते हैं। हम कहाँ बोल रहे हैं कि केवल झारखंड में झारखंड के आईएएस बनेंगे, नहीं ना। आईपीएस केवल झारखंड में झारखंड के लोग बनेंगे, ये तो नहीं बोल रहे हैं।
हम बोल रहे हैं कि छोटे कैटेगरी की नौकरियों पर झारखंड का हक होना चाहिए, क्योंकि जिस तरह से दूसरे राज्यों में वहाँ का नौकरी स्थानीय लोगों को मिलती है, थर्ड ग्रेड, फोर्थ ग्रेड का, उसी तरह झारखंड में भी झारखंडियों के लिए होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर जो बाहरियों के लिए नौकरी दिया जा रहा है या लिया जा रहा है, यह गलत है झारखंडियों के लिए। झारखंड बहुत ही समृद्ध भाषाओं से परिपूर्ण है, नौ भाषाओं से परिपूर्ण है और उनके आधार पर, क्षेत्रीय भाषा के आधार पर, जनजातीय भाषा के आधार पर फोर्थ ग्रेड, थर्ड ग्रेड की नौकरी होनी चाहिए। और अगर ऐसा नहीं होती है तो यहाँ का भाषा खत्म हो जाएगा और यहाँ का भाषा को ख़त्म करने से यहाँ का इतिहास ही मिट जाएगा, यहाँ का साहित्य भी खत्म हो जाएगा और यहाँ का साहित्य खत्म होगा तो यहाँ का इतिहास खत्म हो जाएगा। झारखंड की परंपरा, संस्कृति उनकी भाषा पर टिकी हुई है। झारखंड की भाषा पर यहाँ की संस्कृति, यहाँ की परंपरा टिकी हुई है। यदि यहाँ पर दूसरे राज्यों को भाषा, दूसरे राज्यों का भाषा अगर यहाँ पर आ जाती है, यहाँ पर नौकरियों में उनको लागू किया जाता है, तो हमारी संस्कृति, हमारी परंपरा मिट जाएगी, उनके हवाले हो जाएगी। इसीलिए हम चाहते हैं कि जितने भी सरकार पे हैं, बड़े बड़े पदों पर हैं, वे झारखंड की चिंता करें, झारखंड की अस्मिता की चिंता करें और झारखंड के नौकरियों पर झारखंड के स्थानीय भाषा और क्षेत्रीय भाषा, जनजातीय भाषा को लागू करें और क्षेत्रीय भाषा, बाहरी भाषा को ना बनाएं। बाहर के लोग यहाँ नौकरी कर ही रहे हैं, नहीं कर रहे हैं सो बात नहीं है, हर बड़े बड़े नौकरियों में है। आप करिए, बड़ा नौकरी करिए, कौन रोका है। लेकिन जो छोटे छोटे नौकरियां हैं जिसकी हम बात कर रहे हैं, उस पर झारखंड का अधिकार होगा और झारखंडी ही उस पर नौकरी करेगा।
अगर हम झारखंडी, झारखंड के छोटे छोटे नौकरियों पर, फोर्थ ग्रेड, थर्ड ग्रेड की नौकरियों पर अगर हम नहीं करेंगे तो कौन करेगा? हम भूखे मरेंगे? हम भूखे नहीं मरेंगे। हमारा ज़मीन में हमारा नौकरी होगा, हमारा अधिकार है उसमें। इसीलिए दोस्तों, नौ भाषा जो हम लोग बोलते हैं, सारे लोग अपने भाषा के प्रति जागरूक होना चाहिए और हमें अपना अधिकार को समझकर नौकरियों में आने का प्रयास करना चाहिए। और बाहरी जो हमला है, उस हमला पर हम लोग को जवाब देने की ज़रूरत है और उस पर हम हम लोग मिलजुल करके आगे आने की ज़रूरत है। नहीं तो आने वाले दिनों में हम झारखंडियों की भाषा ही नहीं, परंपरा और संस्कृति ख़त्म हो जाएगी, मिट जाएगी। हाँ, और एक हम झारखंडियों से बोलना चाहते हैं कि अपनी भाषा को मज़े से उपयोग कीजिए। कुड़ुख लोग कुड़ुख बोले और मुंडारी लोग मुंडा बोले और खड़िया लोग खड़िया भाषा को बचाएं और संथाली लोग तो संथाली भाषा को अच्छी तरह से बचा के रखे हैं। और जो भी खोरठा, कुरमाली भाषा जो बोलते हैं, नागपुरी बोलते हैं, सभी एक दूसरे का भाषा को सीखे और भाषा को अधिक से अधिक बल दें। हम उरांव हैं, हम नागपुरी भी सीख सकते हैं, हम खोरठा भी सीख सकते हैं, हम मुंडारी भी सीख सकते हैं और हम सभी भाषाओं को सीख सकते हैं। सीखना बहुत अच्छी बात है और अपनी भाषा को तो बचपन से ही सीखना चाहिए, ताकि हम हमले का कड़ा जवाब दे सकेंगे। लेकिन आज हम अपना प्रवृत्ति को भी चेंज कर रहे हैं और अपनी भाषा को छोड़ना ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। यह गलत है और यह नहीं होना चाहिए और हम अपनी भाषा को बचाने का प्रयास करेंगे। और अभी जो हमला जो है वर्तमान में, इस हमला का हम लोग कड़ा जवाब देंगे। किसी भी परिस्थिति में बाहरी भाषा को झारखंड का क्षेत्रीय भाषा बनने नहीं देंगे, ऐसा हमारा कहना है और विश्वास है कि झारखंड में ये बाहरी भाषा स्थानीय भाषा नहीं बनेगी, स्थानीय भाषा के रूप में लागू नहीं होगी, ये हमें विश्वास है। और बाहरी भाषा को यहाँ पर लोग रहते हैं, बाहरी भाषा को बोलते हैं, कौन मना किया है? आप बोलिए। लेकिन स्थानीय भाषा का दर्जा लेने का प्रयास गलत है और देना भी गलत है। झारखंड के लोगों, यहाँ पर झारखंड से बाहरी जो भाषाएं हैं, वह यहाँ की मातृभाषा नहीं है। उसको झारखंड में स्थानीय भाषा का दर्जा देना, क्षेत्रीय भाषा का दर्जा देना, यह बहुत ही गलत है और देने वालों का सोच भी बहुत गलत है।
तो चलिए इतना ही चर्चा करके हम आप सारे लोगों से विदा लेते हैं। मैं विनोद भगत, सरना आदिवासी पर्व त्योहार यूट्यूब चैनल से बहुत बहुत धन्यवाद। जोहार।